नमस्कार। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर की जूनियर लीगल ऑफिसर की परीक्षा, जो कि दो चरणों में होती है, एक लिखित परीक्षा तथा दूसरा साक्षात्कार। लिखित परीक्षा में इसमें चार पेपर होते हैं। पहला पेपर होता है भारत के संविधान से संबंधित, दूसरा पेपर होता है सिविल प्रोसीजर कोड और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के बारे में, तीसरा पेपर होता है एविडेंस एक्ट, लिमिटेशन एक्ट तथा कानूनों के इंटरप्रिटेशन के बारे में, चौथा पेपर होता है सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी के बारे में। इस परीक्षा को देने के लिए जो योग्यता निर्धारित की गई है वो है लो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स। इस परीक्षा का विज्ञापन 5 जुलाई 2023 को जारी किया गया था, जिसमें से पहले पेपर की परीक्षा हुई थी 4 नवंबर 2023 को। फिर इसकी Answer Key जारी कर दी गई है। ये पहला पेपर जिसमें संविधान के 150 प्रश्न हैं। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा। आरपीएससी की जूनियर लीगल ऑफिसर यानी कनिष्ठ विधि अधिकारी की परीक्षा का प्रथम प्रश्न पत्र, जिसमें भारत के संविधान के 150 प्रश्न हैं, उनकी Answer Key विद एक्सप्लेनेशन इस प्रकार है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मामले में संसद को राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति नहीं है? इसमें सही उत्तर है सार्वजनिक हित में यदि राज्यसभा द्वारा ऐसा घोषित किया गया हो। इस प्रश्न में नहीं है पूछा है। तो आपातकाल लागू होने पर ये अनुच्छेद 250 में प्रावधान है। अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के बारे में अनुच्छेद दो सौ तिरपन में प्रावधान है और दो राज्यों की सहमति होने पर राज्य सूची पर संसद कानून बना सकती है, ये आर्टिकल 252 इसमें प्रावधान है। तो सही उत्तर एक हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, कौन से वाद में सुप्रीम कोर्ट ने यह डिसीजन दिया कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन की शक्ति प्राप्त है, लेकिन संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं कर सकती? तो ये वाद था केशवानंद भारती वाद, Kesavananda versus state of Kerala case था ये 1973 का। केशवानंद भारती जिनकी मृत्यु 2020 में हुई है, इस कारण ये चर्चित रहे थे और बड़ा ही फेमस केस रहा है ये कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20(3 के अनुसार अधिकार किसको उपलब्ध होगा? जिसमें ऑप्शन है केवल गैर नागरिकों को, किसी भी व्यक्ति को, केवल भारतीय मूल के व्यक्तियों को या केवल नागरिकों को। तो इसमें जो अनुच्छेद बीस तीन है वो है कि व्यक्ति खुद अपने ही खिलाफ गवाही देने को बाध्य नहीं है। तो यह अधिकार सबको उपलब्ध है, यानी किसी भी व्यक्ति को उपलब्ध है। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद इक्यावन क में जो मूल कर्तव्य वर्णित है उनमें ये वाला मूल कर्तव्य यानी भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण बनाए रखने के मूल कर्तव्य को कौन सा स्थान मिला है? तो ये तीन नंबर पर रखा गया है इसको। अगला प्रश्न है, वे समस्त विधियां यानी लॉज जो मूल अधिकारों से असंगत है, संविधान के लागू होने की दिनांक से प्रभावहीन हो जाती है किंतु मृत नहीं होती है। वे केवल मूल अधिकारों द्वारा आच्छादित हो जाती है और सुषुप्ता अवस्था में रहती है। यह सिद्धांत डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स कहलाता है। संविधान के अनुच्छेद तेरह एक में इसका प्रावधान है। अगला प्रश्न है, संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद है जिसके तहत अनटचेबिलिटी को अबोलिश किया गया? तो ये अनुच्छेद है अनुच्छेद सत्रह। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बंदी प्रत्यक्षीकरण केस के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका उत्तर है ADM Jabalpur versus S K Shukla या शिवकांत शुक्ला वाद। यह मामला आपातकाल के समय का है 1976 का, और इसमें पाँच जजों की बेंच ने यह फैसला दिया था, जिसमें से चार एक से फैसला आया था और जो एक जज थे जिन्होंने इसमें डिसेंट जाहिर की थी वो थे एच आर खन्ना। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि इसमें उस समय जो पांच जज थे उसमें से एक जज ने तीस साल बाद ये स्वीकार किया था कि I am sorry, ऐसे बोला था कि I am sorry कि उस समय वो फैसला गलत था। और इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने 2017 के के एस पुट्टास्वामी वर्सेस भारत सरकार मामले में स्वीकार किया था कि एडीएम जबलपुर वाला मामला त्रुटिपूर्ण था। इसमें निजता के जो आर्टिकल 21 के तहत जो निजता के बारे में जो व्याख्या थी उसको इसमें शामिल किया गया था। पहले संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा निम्न में से कौन सा अनुच्छेद संविधान में सम्मिलित किया गया? इसमें हम यहाँ ये ध्यान देंगे कि इसमें केवल अनुच्छेद पंद्रह की बात की गई है, तो अनुच्छेद पंद्रह चार को इसमें सम्मिलित किया गया था और इसमें सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड जो या एस सी एस टी संबंधी उपबंध है, उनके बारे में ये प्रावधान है। कौन सा अनुच्छेद प्राइवेट व्यक्ति के विरुद्ध भी इन्फोर्सेबल है? कौन सा अनुच्छेद ऐसा है जो कि प्राइवेट व्यक्ति के खिलाफ भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं? वो है अनुच्छेद पंद्रह दो, जिसमें दुकानों, होटलों में, भोजनालयों में प्रवेश का अधिकार है, उसकी बात कही गई है। अगला प्रश्न है, कौन से मामले में ए के गोपालन केस में दिए गए बहुमत के निर्णय को अधिप्रभावी कर दिया गया, यानी ओवर रूल कर दिया गया? ये बात था मेनका गांधी बनाम यूनियन ऑफ इंडिया 1978 का मामला है ये, और इसमें अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 19 तथा अनुच्छेद 21, इन तीनों को रिलेटेड माना है मेनका गांधी वाद में। और ये जो ए के गोपालन केस था ये स्टेट ऑफ मद्रास के खिलाफ था और ये 1950 का केस है। उसके बाद अगला जो प्रश्न है उसमें है कि कौन सा एक विषम है, यानी सबसे अलग है, उसको छांटना है। तो इसमें शोषण के विरुद्ध अधिकार, शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक अधिकार तथा समता का अधिकार, ये तीनों ही मूल अधिकार है। संपत्ति का अधिकार जो पहले मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन वर्तमान में एक कानूनी या संवैधानिक अधिकार है 300 क या 300 ए के तहत। ये सबसे अलग हो गया, ये विषम है इन चारों ऑप्शंस में से। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो समान कार्य के लिए समान वेतन महिलाओं एवं पुरुषों दोनों के लिए प्रावधान करता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है आर्टिकल 39, 39 डी। इसके अंदर समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान है और वो भी महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए। अगला प्रश्न है, एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार अभियोजित और दंडित करने पर रोक, इस प्रकार का प्रावधान अनुच्छेद 20(2 में है और ये भारत के संविधान में निहित है। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद 13(2 में उल्लिखित है कि ऐसी विधि निर्माण की जाती है जो संविधान के भाग यानी इसी भाग, तो आर्टिकल जो 13 है वो संविधान के पार्ट थर्ड में आता है। संविधान का पार्ट थर्ड है, उसमें आर्टिकल 12 टू 35 है। तो इसी भाग यानी भाग थर्ड का उल्लंघन करे तो उल्लंघन की सीमा तक शून्य होगी। तो इसका उत्तर हो जाएगा भाग थर्ड, यानी ये फंडामेंटल राइट्स में है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अंतर्गत दल परिवर्तन के आधार पर डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में क्या प्रावधान किया गया है? तो ये 10वीं अनुसूची में है और इसका बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी इससे रिलेटेड है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति उपलब्ध है? न्यायिक पुनरावलोकन अनुच्छेद तेरह में उपलब्ध है, अनुच्छेद बत्तीस में है, अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में है। न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान अनुच्छेद तेरह, अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में है। यह चीज अनुच्छेद तेरह की जो न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है वो मूल अधिकारों को न्यायोचित बनाती है। अगला प्रश्न है, संविधान के भाग तीन में प्रदत्त अधिकार जो हैं उनको आपातकाल के दौरान स्थगित करने का प्रावधान कौन से अनुच्छेद में उपबंधित किया गया है? इसका जिक्र आता है अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में, जिसमें ये बताया गया है कि आर्टिकल 20 और 21 के तहत जो प्रावधान है उनको छोड़कर बाकी सारे अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में ये बात कही गई है। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद 323 के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसको प्रत्येक वर्ष रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है? यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को, यानी आर्टिकल 323 में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी का जिक्र है और यूपीएससी अपनी एनुअल रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति को देते हैं। अगला प्रश्न है, कौन से न्यायाधीश ने इंडियन यंग लॉयर एसोसिएशन बनाम केरल राज्य यानी लोकप्रिय वाद था ये सबरीमाला वाद, उसके मामले में डिसेंट किसने प्रकट किया था? विसम्मति, यानी वो सहमत नहीं थे। तो ये एकमात्र महिला थे न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा। पाँच जजेस की एक बेंच थी, उसमें एकमात्र महिला जिसने ये डिसेंट प्रकट की थी सबरीमाला वाद में। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत मूल अधिकार है, ऐसा किस मामले में डिसाइड किया गया था? तो इसका उत्तर है मोहिनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य। ये 1992 का मामला है और इसमें ये जो मोहिनी जैन है ये यूपी से बिलोंग करते हैं और ये मुकदमा फेमस रहा है, मोहिनी जैन बनाम कर्नाटक राज्य। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन ने अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में अनुच्छेद तेरह की कोई बात इस अनुच्छेद के अधीन किए गए किसी संशोधन को लागू नहीं होगी, ऐसे शब्द शामिल किए? तो ये है चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1971। अगला प्रश्न है, कौन से वाद में पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने कहा था कि शिक्षा प्रदान करना एक व्यापार या व्यवसाय नहीं माना जा सकता? तो इसका उत्तर है उन्नी कृष्णन केस 1993। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति शासन राज्यों में अधिकतम समय तक लगाया जा सकता है? तो इसका उत्तर है तीन वर्ष।
निम्नलिखित में से कौन उच्चतम न्यायालय से परामर्शदायी राय प्राप्त करने के लिए सक्षम है? तो ये है भारत के राष्ट्रपति और ये आर्टिकल 143 यानी अनुच्छेद 143 के तहत सुप्रीम कोर्ट से राय ले सकते हैं। अगला प्रश्न, कौन सा मामला न्यायालय कार्यवाही के सीधे प्रसारण से संबंधित है? तो ये 2017 का मामला है, स्वप्निल त्रिपाठी बनाम भारतीय उच्चतम न्यायालय। इससे आगे का प्रश्न देखते हैं, कौन सा विषय राज्य सूची में नहीं है? तो ये है बैंक्रप्सी और इंसॉल्वेंसी। बाकी के ये सारे राज्य सूची में हैं, बाजार, मेले, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता और पुलिस और जेल। पुलिस और जेल तो स्टेट लिस्ट में सेकंड नंबर पर है, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता स्टेट लिस्ट में सिक्स नंबर पर है और बाजार तथा मेले स्टेट लिस्ट में 28 नंबर पर आते हैं। अगला प्रश्न है, कर्मकारों के स्वास्थ्य और शक्ति का दुरुपयोग न हो, ऐसा कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? तो ये नीति निदेशक तत्व है उनतालीस ई में ऐसा कहा गया है। अगला प्रश्न है कि कौन सा कथन गलत नहीं है, अर्थात इसमें हमें सही का चयन करना है। तीन स्टेटमेंट हैं, तीन कथन हैं। पहला है, संविधान के अनुच्छेद पंद्रह छः और सोलह छः को एक सौ तीनवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया है, राइट। दूसरा है, उच्चतम न्यायालय ने जनहित अभियान बनाम भारत संघ मामले में आर्थिक पिछड़ा समुदाय के लिए आरक्षण को संवैधानिक बताया। ये भी सही बात है कि जो ईडब्ल्यूएस का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था उसको इस वाद में इसको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड बताया था। तीसरा स्टेटमेंट है, उक्त फैसला सात न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ ने सुनाया। यह बात गलत है, इसमें पाँच जजेस की पीठ थी ये और पाँच जजेस के फैसले में से तीन दो का फैसला आया था, तो ये गलत है। तो क और ख, केवल क और ख सही हो जाएँगे इसमें। कौन सा अनुच्छेद संसद को उन राज्यों को अनुदान देने का अधिकार देता है जिन्हें वित्तीय सहायता की आवश्यकता है? तो ये अनुच्छेद है अनुच्छेद 275। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत संविधान के अनुच्छेद तेरह से संबंधित नहीं है? तो इसमें पृथक्करणीयता का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी, ये संबंधित है अनुच्छेद तेरह से। आदित्य जन का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ वेवर संबंधित है। डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन ये नहीं है। ग्रहण सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ इक्लिप्स, ये भी अनुच्छेद तेरह से संबंधित है। इसका राइट आंसर होगा आभासी विधायन यानी डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण मामले में निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की मूल संरचना माना गया था? तो इसका उत्तर है, यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव या न्यायिक पुनरावलोकन, तो इसका दोनों उत्तर हो जाएगा स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव तथा न्यायिक पुनर्वलोकन, ये दोनों ही भारतीय संविधान की मूल संरचना माने गए हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा निम्न प्रावधान राज्य के नीति निदेशक तत्वों का भाग नहीं है? यानी हमें केवल उस ऑप्शन का चयन करना है जो नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत नहीं आता। तो सभी नागरिकों को पर्याप्त जीवन निर्वाह साधनों की सुविधा, यह नीति निदेशक तत्वों में आता है। कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन, उपाधियों का अंत जो कि आर्टिकल 18 में आता है, लेकिन ये मौलिक अधिकार है, ये मूल अधिकारों के वर्ग में आता है, इसलिए उत्तर यही हो जाएगा। ऐतिहासिक स्मारकों का संरक्षण भी नीति निदेशक तत्वों में आता है। अगला प्रश्न है, समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता एक नीतिक निदेशक तत्व है जो संविधान के आर्टिकल नाइन थर्टी नाइन ए में उल्लेखित किया गया है। कौन से अनुच्छेद में राज्य के नीति निदेशक तत्वों को अप्रवर्तनीय माना गया है? ये है अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है कि नीति निदेशक तत्व होते हैं, उनको लागू करवाने के लिए कोई कोर्ट में नहीं जा सकता। अप्रवर्तनीय है कि अगर नीति निर्देशक तत्व लागू नहीं किए जाते हैं किसी कारण से तो कोई रिट दायर नहीं किया की जा सकती। जब एक इंफीरियर कोर्ट अवर न्यायालय या अधिकरण के अपनी अधिकारिता के बाहर या नैसर्गिक न्याय के नियमों के प्रतिकूल कार्य होता है, तब जो रिट जारी की जाती है उसको क्या कहते हैं? उसको उत्प्रेषण कहते हैं। अगला प्रश्न, राज्य को यह सुनिश्चित करने का निर्देश देने के लिए अनुच्छेद तियालीस क जोड़ा गया है। अनुच्छेद तियालीस क में क्या प्रावधान किया गया है ये पूछा है इस प्रश्न में। तो समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो कि आर्टिकल 44 में आती है, सामाजिक व्यवस्था को सुरक्षित और संरक्षित करके लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने की बात आर्टिकल 31, 38 वन में आती है, और सभी को समान न्याय की बात है ये 39 ए में आती है। और उद्योग के प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी है ये आर्टिकल 43 ए में आती है। और ये जो अनुच्छेद जोड़ा गया था ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा जोड़ा गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद सत्तासी के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति संसद में अभिभाषण देता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे ऑप्शन सिमिलर प्रतीत होते हैं इसमें। एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में, संसद के दोनों सदनों में संयुक्त सत्र में, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में। तो इसका उत्तर है एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रपति अपने कार्यालय शक्तियों और कर्तव्यों की पालना और उसके द्वारा किए जाने वाले किसी भी कार्य के लिए किसी भी न्यायालय में जवाबदेही नहीं रखेगा। ये इम्यूनिटी पावर है राष्ट्रपति, राज्यपालों और पहले राज प्रमुखों को दी जाती थी आर्टिकल 361 के अंतर्गत कि भारत के राष्ट्रपति हैं वो किसी भी कार्य के लिए जब वो पोस्ट पर होते हैं तो किसी भी न्यायालय में जवाबदेह नहीं होंगे। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा के विकास हेतु निर्देश किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो ये भाग सत्रह में आता है, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, जिसमें यह कहा गया है कि संघ सरकार का या संघ का ये काम होगा कि वो हिंदी भाषा के विकास को अहमियत देवे, हिंदी भाषा का प्रसार है उसको बढ़ाए। अनुच्छेद उन्नीस दो में लोक व्यवस्था शब्द संविधान के किस संशोधन से जोड़ा गया? तो संविधान में पहला संशोधन जो किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, उसमें यह चीज़ जोड़ी गई। राज्य के नीति के निदेशक तत्व यानी डीपीएसपी कहाँ से लिए गए हैं? वेरी फेमस क्वेश्चन है। ये आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। आयरलैंड के संविधान से और भी चीज़ें ली गई है। डीपीएसपी, राज्यसभा के सदस्यों का मनोनयन और राष्ट्रपति निर्वाचन की विधि। जर्मनी के संविधान से भी हमने आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का जो निलंबन है उसका प्रावधान लिया है। अमेरिकन संविधान से भी हमने मूल अधिकार लिए हैं, न्यायिक पुनरावलोकन का जो कॉन्सेप्ट है उसको लिया है तथा उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान भी अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन की देन है। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने संसदीय प्रणाली, rule of law and legislative process, इसको हमने अंगीकृत किया है। निम्नलिखित में से कौन से संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद उन्नीस एक ग में शब्द अथवा सहकारी संस्थाओं जोड़े गए थे? तो ये नाइन्टी सेवन्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है 2011 का, उसमें ये शब्द जोड़े गए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से निदेशक तत्व बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान में जोड़े गए थे? तो इसमें उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों का भाग लेने का अधिकार, ये आर्टिकल 43 ए में, और पर्यावरण का संरक्षण व संवर्धन तथा वन्य जीवों की संरक्षा, ये आर्टिकल 48 ए, ये दो संशोधन संविधान में जोड़े गए थे। तो इसका right answer B and C हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट, सूची सेकंड। सूची फर्स्ट में अनुच्छेद चौदह, सोलह, सोलह, अठारह ये दिए हुए हैं। सूची सेकंड में इनसे रिलेटेड चीज़ें दी हुई है। अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समता, तो चौदह में सी हो गया, ए में सी, तो ऑप्शन तो यही राइट है, सी बी डी ए। अनुच्छेद सोलह तीन में राज्य द्वारा निवास के आधार पर सेवाओं में विभेद। अनुच्छेद सोलह चार में राज्य द्वारा सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के प्रति विशेष उपबंध, स्पेशल प्रोविजन। और अनुच्छेद अट्ठारह में उपाधियों का अंत, राज्य सेना या विद्या संबंधी सम्मान के अतिरिक्त कोई भी उपाधि प्रदान नहीं करेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में अनुच्छेद सोलह में खंड चार ख क्लॉज फोर बी कब इंसर्ट किया गया था, कब जोड़ा गया था? इक्यासीवें संशोधन अधिनियम दो हज़ार के द्वारा। जो आर्टिकल 16 है उसमें लोक नियोजन में अवसर की समता के बारे में प्रावधान है, अवसर की समता। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में महान्यायवादी को भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होगा? तो इसका राइट आंसर है छिहत्तर तीन में। छिहत्तर एक में महान्यायवादी की योग्यता के बारे में है, छिहत्तर दो में महान्यायवादी के कर्तव्य के बारे में तथा छिहत्तर तीन में महान्यायवादी को भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है, इसके बारे में प्रोविजन किए गए हैं। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत, जिसमें जिक्र है कि राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले सकते हैं, उच्चतम न्यायालय द्वारा दी गई निम्नलिखित सलाहकारी राय का सही कालानुक्रमिक क्रम क्या है? क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस। तो इसमें सबसे पहले दिल्ली कानून अधिनियम जो कि 1951 का मामला है, इनरी बेरूबारी मामला जो कि 1960 का मामला है, समुद्री सीमा शुल्क अधिनियम मामला जो कि 1963 का है, और विशेष न्यायालय विधेयक मामला 1978 का। तो इक्यावन के बाद साठ, तिरसठ और 78, तो यही क्रम हो गया, इसका आंसर यही है फोर। अब तक अपडेटेड जानकारी के अनुसार अनुच्छेद 143 का उपयोग 15 बार किया गया है। वर्तमान में कितने उच्च न्यायालय हैं? वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं जो कि अठारह सौ बासठ से लेकर 2019 तक स्थापित किए गए हैं। 2019 में 25वां हाईकोर्ट स्थापित किया गया था, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मामला समान कार्य के लिए समान वेतन से रिलेटेड है? तो समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान उनतालीस डी में है और इसमें जो मामला है वो है रणधीर सिंह बनाम भारत संघ 1982 का मामला है। समान कार्य के लिए समान वेतन का सिद्धांत भले ही भारत के संविधान में परिभाषित नहीं हो, लेकिन यह एक ऐसा टारगेट है जिसको हमें आर्टिकल 14 के माध्यम से प्राप्त करना है। जीने के अधिकार में मानवीय गरिमा के साथ जीने का अधिकार भी शामिल है। ऐसा कौन से मामले में निर्णय दिया था सुप्रीम कोर्ट ने? तो इसका राइट आंसर है फ्रांसिस कोरली मुलिन बनाम दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र। ये एक ब्रिटिश नागरिक महिला है जिसको तस्करी के मामले में गिरफ्तार किया गया था और 1981 का ये मामला है और इस मामले में आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 को डिस्कस किया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों का अध्ययन करके सही कोड चुनें। प्रत्येक उच्च न्यायालय के पास सभी अदालतों और न्यायाधिकरणों पर अधीक्षण होगा उन सभी क्षेत्रों के संबंध में जिनके संबंध में यह क्षेत्राधिकार का प्रयोग करता है। बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट की रिट जारी करने की शक्तियाँ अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय की रिट जारी करने की शक्तियों के दायरे से कम है। यह भी राइट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो दोनों ही राइट है, लेकिन कोई भी फर्स्ट का एक्सप्लेनेशन नहीं है। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद 12 के तहत राज्य के रूप में बीसीसीआई की स्थिति पर चर्चा इसमें की गई। कौन सा केस, कौन सा वाद ऐसा था जिसमें बीसीसीआई को राज्य माना जाए या नहीं, इस पर चर्चा हुई। तो जी टेलीफिल्म्स लिमिटेड बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, ये केस 2005 का है जिसमें इस बात पर चर्चा हुई। अगला प्रश्न है, संवैधानिक संशोधन के क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम, जिस जैसा कि हम जानते हैं 1976 में हुआ था ये, तो यही गलत है। इकतीसवां उन्नीस सौ तिहत्तर में, चौदहवां उन्नीस सौ बासठ में और सातवां उन्नीस सौ छप्पन में, ये राइट आंसर्स हैं, ये सुमेलित नहीं है। उच्चतम न्यायालय ने किस मामले में पृथक्करणीयता का सिद्धांत प्रतिपादित किया? आरएमडीसी बनाम भारत संघ। आरएमडी चमर बागवाला, जिसमें आर्टिकल 13 के अंतर्गत ये पृथक्करणीयता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था, ये मामला उन्नीस सौ सत्तावन का मामला है। अगला प्रश्न है, जीने के अधिकार में मृत्यु का अधिकार भी शामिल है। यह फैसला पी रथिनाम बनाम भारत संघ में आया था। 1994 का ये मामला है, जिसमें आईपीसी की धारा 309 की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी गई थी और इस वाद में यह तय किया गया था कि आईपीसी की धारा 309 अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत शामिल नहीं है? अन्य देशों की संप्रभुता का सम्मान करना इक्यावन के तहत शामिल नहीं है, क्योंकि हम खुद एक संप्रभु देश हैं, इसलिए अन्य देशों की संप्रभुता का सम्मान करने का मामला ही नहीं उठता। मध्यस्थता द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विवादों के निपटारे को प्रोत्साहन करना बिल्कुल राइट है, ये इक्यावन डी में है। राष्ट्रों के बीच उचित और सम्मानजनक संबंध बनाए रखना इक्यावन बी। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना ये पहला ही है, इक्यावन ए। तो ये तीनों राइट है, ये शामिल नहीं है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। भविष्य लक्षी विनिर्णय का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवररूलिंग, ये कौन से वाद में अनुमोदित किया गया था? ये गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब में अनुमोदित किया गया था, जो कि 1967 का मामला है। निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम सोवें संवैधानिक संशोधन का उद्देश्य है? तो सोवा, जैसा कि हम जानते हैं कि भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा समझौता संधि है, तो उसका मामला है 2015 का। संविधान में तीन सौ इकहत्तर जे का मामला है, ये अट्ठानवें संविधान संशोधन अधिनियम का है। अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण को अगले 10 वर्षों के लिए बढ़ाना, latest one hundred and fourth constitutional amendment act 2020 में है। तो इसका राइट आंसर है वो भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा समझौता संधि है। अगला प्रश्न है, मूल अधिकारों में संशोधन के मुद्दे पर भारत के सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्णय लिया गया पहला मामला कौन सा था? तो पहले में हम शंकरी प्रसाद बनाम भारत संघ को रखते हैं। शंकरी प्रसाद बनाम भारत संघ का जो मामला था उसमें पहले संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था, उसमें उस मामले की पहले संविधान संशोधन अधिनियम की संवैधानिक वैधता की जांच की गई थी। तो ये मूल अधिकारों में संशोधन के मुद्दे पर भारत के सुप्रीम कोर्ट द्वारा लिया गया पहला प्रसिद्ध मामला था।
निम्नलिखित में से कौन से मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सेक्स वर्क को एक पेशे के रूप में मान्यता दी और यौन कर्मियों के संबंध में पुनर्वास उपाय के लिए निर्देश जारी किए? तो ये बुद्धदेव कर्म कर्मकार बनाम पश्चिम बंगाल राज्य का मामला है, जो कि 2007 का मामला है। निम्नलिखित में से कौन से मामले में उच्चतम न्यायालय ने ये कहा कि कानून के शासन के माध्यम से समतावादी सामाजिक व्यवस्था की स्थापना संविधान की मूल संरचना है? समतावादी और समथा बनाम आंध्र प्रदेश राज्य, यह मामला है 1997 का। समतावादी समथा बनाम आंध्र प्रदेश राज्य। निदेशक तत्वों को लागू करने के लिए कोई व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय में रिट दायर कर सकता है। तो यहाँ पर यह ध्यान देना है कि आर्टिकल 37 के तहत नीति निदेशक तत्वों के लागू नहीं होने पर कोई भी व्यक्ति रिट दायर कर ही नहीं सकता। तो यह सही उत्तर हो जाएगा, न तो अनुच्छेद 32 के तहत और न अनुच्छेद 226 के तहत कोई भी व्यक्ति रिट दायर नहीं कर सकता है। नेशनल जुडिशल अपॉइंटमेंट्स कमीशन, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग से संबंधित संवैधानिक संशोधन अधिनियम को सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने असंवैधानिक घोषित किया था और ये किया था 16 अक्टूबर 2015 को। ये निन्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम था। सुप्रीम कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था। भारत में हाई कोर्ट द्वारा जो न्यायालय शुल्क लिया जाता है, कोर्ट फी ली जाती है, कोर्ट फीस, वो किसके तहत आती है? तो वो स्टेट लिस्ट के तहत आती है। अगला प्रश्न है, कौन सा संवैधानिक प्रावधान जिला न्यायाधीश की नियुक्ति से संबंधित है? तो अनुच्छेद 233 में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। यह गवर्नर करता है हाई कोर्ट के परामर्श से। गवर्नर हाई कोर्ट के परामर्श से जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है और इसमें तीन वर्ड हैं, अपॉइंटमेंट, पदस्थापना यानी पोस्टिंग और प्रमोशन। ये तीनों काम, अपॉइंटमेंट, पोस्टिंग एंड प्रमोशन। अनुच्छेद चौदह के तहत अनुज्ञेय वर्गीकरण के लिए कौन सी शर्त अनिवार्य है? परमिसिबल क्लासिफिकेशन, परमिसिबल क्लासिफिकेशन, इसमें ये सही है, दोनों वर्गीकरणों को एक बोधगम्य अंतरकों पर आधारित किया जाना चाहिए जो एक समूह से बाहर छोड़े गए लोगों को दूसरे समूहीकृत व्यक्तियों से अलग करता है और वर्गीकरण का, क्लासिफिकेशन का राज्य द्वारा प्राप्त किए जाने वाले उद्देश्यों से तर्कसंगत संबंध होना चाहिए। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन असत्य है? अधीनस्थ न्यायालय अभिलेख न्यायालय नहीं हो सकते क्योंकि उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों ही न्यायालयों को अभिलेख न्यायालयों का दर्जा प्राप्त है। उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है ये आर्टिकल 215 में कहा गया है। उच्चतम न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, ये आर्टिकल 129 में कहा गया है। एक अभिलेख न्यायालय वह न्यायालय होता है जिसके फैसलों को अन्य सभी न्यायालय नज़ीर के रूप में इस्तेमाल करते हैं, उदाहरण के रूप में इस्तेमाल करते हैं। अनुच्छेद 124 के अधीन राष्ट्रपति अपनी कौन सी शक्ति का प्रयोग करता है? तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति आर्टिकल 124 के जरिए की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 13 के खंड तीन ख के अंतर्गत प्रवृत्त विधि का अर्थ क्या है? लो इन फोर्स, यानी वर्तमान में जो विधि है, प्रवृत्त विधि है, वो कौन सी है? इसमें दो प्रकार की विधि का उल्लेख है, एक तो विधि और एक प्रवृत्त विधि। तो इसमें प्रवृत्त विधि के अंतर्गत विधान मंडल द्वारा बनाई गई विधि को सम्मिलित किया जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सही है? संविधान के अनुच्छेद 215 के तहत प्रत्येक उच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा, राइट। अनुच्छेद 226 उच्च न्यायालय के रिट क्षेत्राधिकार से संबंधित है, राइट। जबकि इसमें सुप्रीम कोर्ट के लिए आर्टिकल 32 है, लेकिन हाई कोर्ट के लिए हाई कोर्ट के लिए आर्टिकल 226 है। अनुच्छेद 214 घोषित करता है कि उच्चतम न्यायालय को न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया से ये गलत है, क्योंकि अनुच्छेद 214 में ये कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा। तो इसमें क और ख दो ही सही है, तीसरा इसमें गलत है, इसलिए ये इसका उत्तर हो जाएगा। पूर्व निर्णय का सिद्धांत है, इसका उल्लेख है अनुच्छेद 141 में। इसमें यह कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई भी लॉ डिक्लेयर किया गया है तो वो सारे के सारे कोर्ट्स को मानना होगा। Law declared by Supreme Court to be binding on all courts. Supreme Court के लॉ ऑल हाई कोर्ट्स पे जितने भी कोर्ट्स हैं उन सब पर लागू होते हैं। ये पूर्व निर्णय का सिद्धांत है। चौबीसवें संविधान संशोधन को, जो कि वर्ष 1971 में लाया गया, चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम को कौन से वाद में चुनौती दी गई थी? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य केस में, जो कि 1973 का मामला है। अगला प्रश्न है, किसको कौन से अनुच्छेद को किसको डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भारत के संविधान का हृदय और आत्मा माना था? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32। उच्च न्यायालय को भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद के तहत परिभाषित किया गया है? तो इसका उत्तर है अनुच्छेद तीन सौ छियासठ चौदह। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उच्चतम न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र का प्रयोग करते हुए ऐसा आदेश दे सकता है जो किसी भी मामले में पूर्ण न्याय करने के लिए आवश्यक है। ये शक्ति अनुच्छेद 142 के तहत प्राप्त है। लोकतंत्र और संघवाद हमारे संविधान की अनिवार्य विशेषताएं और इसकी संरचना का मूल ढांचा है, बेसिक स्ट्रक्चर है। एस आर बोम्मई मामले में यह टिप्पणी किसके द्वारा की गई थी? तो ऐसी टिप्पणी करने वाले न्यायमूर्ति पी बी सावंत थे। संविधान के अनुच्छेद 145 के तहत सुप्रीम कोर्ट की कार्यप्रणाली और प्रक्रिया को विनियमित करने के नियम किसके द्वारा बनाए जाते हैं? तो सुप्रीम कोर्ट के नियम सुप्रीम कोर्ट द्वारा ही बनाए जाते हैं, लेकिन अनुमोदन होता है भारत के राष्ट्रपति का। ये आर्टिकल 145 में कहा गया है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय की नियम बनाने की शक्ति भारत की संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून के अधीन नहीं है, गलत बात है। केवल एक निष्पक्ष और स्वतंत्र न्यायपालिका ही बिना किसी डर या पक्षपात के व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा कर सकती है, राइट। इसीलिए न्यायपालिका की स्वतंत्रता के कॉन्सेप्ट को इंडिया में अपनाया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा क गलत है लेकिन ख सत्य है। निम्नलिखित में से किस निर्णय में यह माना गया कि अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालयों को प्रदत्त क्षेत्राधिकार को प्रशासनिक न्यायाधिकरण द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है यदि वह उच्च न्यायालय से कम प्रभावशाली नहीं है? तो ऐसा कहा गया था एसपी संपत कुमार बनाम भारत संघ का मामला था 1987 का। उसमें अनुच्छेद 143 के तहत किसी भी संदर्भ की सुनवाई के लिए बैठने वाले न्यायाधीशों की न्यूनतम संख्या होती है पाँच, और यह जो प्रोविजन किया गया है ये आर्टिकल 145(3 में किया गया है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तदर्थ न्यायाधीश अर्थात एड होक जज, तो इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाती है और इस बात का जिक्र है वो है आर्टिकल 127 में। अगला प्रश्न है, श्रीमती सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य ऐतिहासिक निर्णय किससे रिलेटेड है? नार्को टेस्ट एनालिसिस से। इसके साथ साथ इसमें ब्रेन मैपिंग और पॉलीग्राफ टेस्ट का भी जिक्र किया गया है। भारत के राज्यों के बीच होने वाले आपसी विवाद उच्चतम न्यायालय में किस अधिकारिता के अधीन प्रस्तुत किए जाते हैं? तो ये होता है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन और इसका प्रावधान आर्टिकल 131 अनुच्छेद 131 में सुप्रीम कोर्ट की मौलिक अधिकारिता का जिक्र किया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य से संबंधित है? भाग नौ पंचायतों से संबंधित है, भाग पाँच यूनियन से संबंधित है, भाग छः स्टेट से यानी भाग छः राज्यों से संबंधित है और भाग चार है वो डीपीएसपी यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 136 का अवलंब लिया जा सकता है। इसका अनुच्छेद 136 में अपील के लिए एससी की विशेष अनुमति, सुप्रीम कोर्ट की विशेष अनुमति का जिक्र है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसी भी न्यायालय या अधिकरण के किसी निर्णय, डिक्री, अभिनिर्धारण, दंडादेश या आदेश के विरुद्ध। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्त होने की आयु कितनी है? तो पैंसठ वर्ष है और ये अनुच्छेद 124 दो में वर्णित है। कौन से वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि राइट टू शेल्टर, आश्रय का अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मूल अधिकार का एक भाग है? तो यह वाद था चमेली सिंह वाद 1995 का। उच्चतम न्यायालय को अतिरिक्त अधिकारिता किसके द्वारा दी जा सकती है? संसद द्वारा कानून बनाकर। संसद विधि द्वारा उच्चतम न्यायालय को अतिरिक्त अधिकारिता प्रदान कर सकती है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 138 एक में है। निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुच्छेद भारत के कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश से संबंधित है? Acting chief justice of India, इसका उल्लेख है अनुच्छेद 126 में और कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। जब भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की पोस्ट वेकेंट होती है या वे अनुपस्थित होते हैं या किसी कारण से वो चीफ जस्टिस के कर्तव्यों का निर्वहन नहीं कर सकते, उस समय राष्ट्रपति कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। ये प्रावधान अनुच्छेद 126 में है। किसके द्वारा एक न्यायाधीश का स्थानांतरण एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में किया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जा सकता है, लेकिन CJI chief justice of India से परामर्श करने के पश्चात। विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ आर्टिकल 14 से रिलेटेड है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद न्यायपालिका की स्वतंत्रता से संबंधित नहीं है? तो अनुच्छेद उनासी में संसद के गठन का प्रावधान है।
इसलिए यही राइट आंसर है। अनुच्छेद 125 में न्यायाधीशों के वेतन का जिक्र है और उसमें ये कहा गया है कि न्यायाधीशों के वेतन में नियुक्ति के बाद कोई भी अलाभकारी परिवर्तन नहीं होगा। तो ये न्यायपालिका की स्वतंत्रता से रिलेटेड है। अनुच्छेद 124 में 124.4 और 124.5 में ये कहा गया है कि न्यायपालिका के न्यायाधीश को केवल साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर ही हटाया जा सकता है और वो भी एक संसद के दोनों सदनों द्वारा एक निश्चित प्रक्रिया के तहत हटाने का प्रावधान है। तो ये भी न्यायपालिका की स्वतंत्रता से संबंधित है। और अनुच्छेद 50 में नीति निर्देशक तत्वों के तहत ये प्रावधान किया गया है कि राज्य की लोक सेवाओं में जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से पृथक रखे जाने के लिए राज्य कदम उठाएगा। तो ये बाकी के सारे न्यायपालिका की स्वतंत्रता से संबंधित है, लेकिन अनुच्छेद उन्नासी संसद के गठन से रिलेटेड है, तो यही इसका राइट आंसर है। विधियों के समान संरक्षण, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज, अनुच्छेद 14 में ग्रहण किया गया है यूएसए के संविधान से। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन होता है वो भारत की संचित निधि पर भारित होता है। नई दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट का स्थान है। न्यायालय किसी ऐसे स्थान पर बैठ सकता है जो भारत के मुख्य न्यायाधीश तय कर सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद। उच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों को अपनी शपथ या प्रतिज्ञान किसके समक्ष लेना होता है? उच्च न्यायालय तो वो संबंधित राज्य के गवर्नर के समक्ष लेते हैं। कौन से अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय किसी मामले को एक राज्य के हाई कोर्ट से दूसरे राज्य में ट्रांसफर कर सकता है? इसका प्रोविजन किया गया है अनुच्छेद एक सौ उनतालीस के में, यानी केस ट्रांसफर का मामला हो तो आर्टिकल 139 A two, one three nine A two, high court to any other high court. संविधान का अनुच्छेद 144 आदेशित करता है कि भारतीय राज्य क्षेत्र में सभी अथॉरिटीज वेदर सिविल और जुडिशल किसके सहायक होंगे? उच्चतम न्यायालय के, सुप्रीम कोर्ट के सहायक होंगे। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 किस तारीख को लागू हुआ? 31 अक्टूबर 2019 को। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के सिविल एवं आपराधिक अपीलीय क्षेत्राधिकार को दर्शाया गया है? तो सिविल का जिक्र है अनुच्छेद 133 में और आपराधिक का जिक्र है 134 में। सिविल अपीलीय क्षेत्राधिकार अनुच्छेद 133 और आपराधिक अपीलीय क्षेत्राधिकार अनुच्छेद 134। अनुच्छेद 105 का संबंध है संसदीय विशेषाधिकार से, यानी पार्लियामेंट्री प्रिविलेज से। अगला प्रश्न है, कौन सी रिट निजी व्यक्ति के विरुद्ध भी जारी की जा सकती है?
तो बंदी प्रत्यक्षीकरण है, ये निजी व्यक्ति के विरुद्ध जारी की जा सकती है। अगला प्रश्न है, कौन से मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है? तो इसमें बेरूबारी मामला जो है वो 1960 का है और केशवानंद भारती का मामला उससे बाद का यानी 1973 का है। तो 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि preamble is not a part of the constitution. Kesavananda Bharati case जो था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले को बदला और उसमें कहा कि preamble is a part of constitution, प्रस्तावना संविधान का भाग है, ये कहा था केशवानंद में। जबकि बेरूबारी में ये कहा था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। संविधान के कौन से अनुच्छेद में कार्यपालिका से न्यायपालिका को अलग करने का प्रावधान निहित है? तो अनुच्छेद 50 में, अनुच्छेद 50 में ये कहा गया है कि राज्य ऐसे कदम उठाएगा जिससे न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक रखा जाए। ये भाग चार के नीति निदेशक तत्वों में इसका जिक्र है। कौन से वाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि नौवीं अनुसूची में उल्लिखित विधियां भी न्यायिक पुनरावलोकन के योग्य है? ये 2007 का मामला था, I R Coelho बनाम तमिलनाडु राज्य। अनुच्छेद सोलह चार के संबंधित है पदोन्नति में आरक्षण से, रिजर्वेशन इन प्रमोशन से। निम्नलिखित में से कौन सा वाद आरक्षण से संबंधित नहीं है? एम नागराज है, इंदिरा साहनी है, बालाजी बनाम मैसूर राज्य है, ये उन्नीस सौ बासठ का मामला है। इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ उन्नीस सौ बानवे का मामला है तथा एम नागराज 2006 का मामला है। अजय हासिया बनाम खालिद मुजीब जो मामला है, ये आर्टिकल 12 के तहत राज्य माने जाने के जो सिद्धांत हैं उसमें छह सिद्धांतों का जिक्र है, उससे संबंधित है ये, तो यह आरक्षण से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है, संविधान का अनुच्छेद बावन संबंधित है। तो संविधान का अनुच्छेद बावन वह अनुच्छेद है जिससे संविधान के भाग पाँच की शुरुआत होती है और उसमें ये कहा गया है अनुच्छेद बावन में कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। उच्चतम न्यायालय द्वारा राष्ट्रीय राजमार्ग और राज्य राजमार्गों पर शराब पर प्रतिबंध किस वाद में निर्धारित किया गया? तो तमिलनाडु बनाम के बालू, इसमें मदिरा या शराब की बिक्री पर बैन किया गया। ये 2016 का मामला है और इसमें जो स्टेट हाईवेज होते हैं या जो नेशनल हाईवेज होते हैं, इससे 500 मीटर की दूरी तक शराब की बिक्री पर बैन है। किसी भी राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, तैनाती और पदोन्नति की जाती है तो यह राज्यपाल द्वारा की जाती है, लेकिन उच्च न्यायालय से परामर्श के पश्चात। नियुक्ति यानी अपॉइंटमेंट, पोस्टिंग एंड प्रमोशन, ये जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति जिनका उल्लेख आर्टिकल 233 में है। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय के आयु संबंधी कोई प्रश्न अगर खड़ा हो गया है तो उस प्रश्न का निर्णय किया जाएगा भारत के राष्ट्रपति द्वारा, लेकिन उसमें परामर्श लिया जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को सौंपता है। राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है और ये प्रोविजन आर्टिकल 80 ए में है। राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष है, इसी प्रकार राज्यपाल के लिए है। राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए 35 वर्ष की आयु का प्रावधान, न्यूनतम 35 वर्ष की आयु का प्रावधान अट्ठावन बी में है। राज्यपाल नियुक्त होने के लिए न्यूनतम आयु का प्रावधान 35 वर्ष रखा गया है और ये आर्टिकल 157 में है। निम्नलिखित में से कौन सा वाद लोक स्थानों पर धूम्रपान पर रोक से संबंधित है? ये है मुरली देवड़ा बनाम भारत संघ 2001 का वाद। भाग तीन के प्रयोजन के लिए राज्य को किसमें परिभाषित किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद 12 में राज्य की परिभाषा दी गई है। अनुच्छेद उन्नीस एक में शामिल किए गए मूल अधिकारों पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस कौन लगा सकता है? तो स्टेट लगा सकता है, यानी राज्य लगा सकता है। संसद के दोनों सदनों के किसी भी सदन के सदस्यों की अयोग्यता का निर्धारण किए जाने का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 102 में किया गया है। निम्नलिखित में से कौन किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में प्रमाणित करता है? तो धन विधेयक को प्रमाणित करने का काम लोकसभा अध्यक्ष का होता है। अगला प्रश्न है, इसमें दो सूचियां दी हुई है, सूची प्रथम, सूची द्वितीय। दोनों सूचियों का मिलान करना है। हमदर्द दवाखाना मामला का संबंध अनुच्छेद 19 से है। केदारनाथ बाजोरिया का मामला का संबंध अनुच्छेद 20 से है। सरला मुदगल के मामले का संबंध यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी अनुच्छेद 44 से है और पीवी नरसिम्हा राव मामले का संबंध अनुच्छेद 105 से है, अर्थात संसदीय विशेषाधिकारों से है। तो इसमें राइट ऑप्शन ये हो जाएगा। अनुच्छेद 19 के तहत कितने प्रकार की स्वतंत्रता? छह प्रकार की स्वतंत्रता का जिक्र है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया और ये बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा जोड़ा गया। संविधान की अधिनियमिति के समय at the time of enactment कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? तो जो बयालीसवें संविधान संशोधन में समाजवादी शब्द जोड़ा गया था, इस शब्द का जिक्र मूल संविधान में नहीं था। निम्नलिखित में से कौन सा मामला तीसरे लिंग समुदाय थर्ड जेंडर कम्युनिटी के अधिकारों से रिलेटेड है?
तो ये नालसा राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण बनाम भारत संघ 2014 का मामला है, जिसमें ट्रांसजेंडर्स को थर्ड जेंडर कहा गया है। अनुच्छेद 21 क के अनुसार राज्य निम्नलिखित आयु वर्ग के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। ये है 6 से लेकर 14 वर्ष के बच्चे। कौन सा कथन सही है? इसमें सभी प्रश्नों पर विचार करते हैं। प्रस्तावना संविधान का हिस्सा नहीं है, पहले माना जाता था लेकिन वर्तमान में ये नहीं है। प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है और इसे अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत बिना किसी प्रतिबंध के संशोधित किया जा सकता है। नहीं, ये भी सही नहीं है। प्रस्तावना को संसद द्वारा केवल एक वस्तुनिष्ठ प्रभाव प्रस्ताव द्वारा संशोधित किया जा सकता है, ये भी गलत है। तो वर्तमान में आफ्टर केशवानंद भारती केस ये माना जाता है कि प्रस्तावना संविधान का पार्ट है और मूल संरचना में छेड़छाड़ के अलावा इसको संशोधित किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, कौन सा मामला अनुच्छेद 21 के उल्लंघन पर मुआवजे के भुगतान से संबंधित है? तो दो मामले यहाँ दिए हुए हैं, रुदल शाह बनाम बिहार राज्य और भीम सिंह बनाम जम्मू कश्मीर राज्य। तो दोनों ही अनुच्छेद 21 के उल्लंघन पर मुआवजे के भुगतान से रिलेटेड है। कौन सा अधिकार अनुच्छेद 22 में प्रदान नहीं किया गया है? हथकड़ी न लगाने का अधिकार प्रदान नहीं किया गया है, ये राइट आंसर है। गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने का अधिकार है। अपनी पसंद के वकील द्वारा बचाव का अधिकार भी दिया गया है और गिरफ्तारी के कारणों की जानकारी पाने का भी नागरिक को अधिकार है। तो ये अनुच्छेद 22 में हथकड़ी न लगाने का अधिकार नागरिक को प्राप्त नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए उपलब्ध है? तो ये है अनुच्छेद 14 के अंतर्गत विधि के समक्ष समानता का अधिकार। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 भारतीय संविधान में सन्निहित किस मूल अधिकार के अनुरूप बनाया गया है? तो ये अनुच्छेद 23 के अकॉर्डिंग है और इसमें आता है मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध। भारत के संविधान के आर्टिकल 21 में चिकित्सक की सहायता का अधिकार सम्मिलित है। ऐसा कौन से वाद में निर्णय हुआ था? ये 1989 का परमानंद कटारा बनाम भारत संघ वाद था और इसमें इमरजेंसी मेडिकल केयर का प्रोविजन किया गया है। Emergency medical care to accidents victims, जो दुर्घटना में पीड़ित होते हैं उनको आपातकालीन चिकित्सीय सहायता जरूर दी जानी चाहिए। अनुच्छेद 20 और 21 के अधीन मूल अधिकार कौन से संशोधन के द्वारा आपात की उद्घोषणा के प्रवर्तन के दौरान लागू किए जा सकते हैं? तो आर्टिकल 359 में ये इंसर्ट किया गया चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के जरिए कि आपातकाल में भी अनुच्छेद 20 और 21 लागू रहेंगे, समस्त मूल अधिकारों का निलंबन नहीं किया जा सकता, ये लागू ही रहेंगे। सशस्त्र बलों के मामले में संविधान के भाग तीन द्वारा प्रदान किए गए मूल अधिकार केवल इस संदर्भ में संसद द्वारा बनाई गई विधि के अनुसार उपलब्ध है। ये इसका राइट आंसर है। संविधान का अनुच्छेद 25 धार्मिक स्वतंत्रता की गारंटी देता है, लेकिन यह इन चीज़ों के अधीन है: लोक व्यवस्था, नैतिकता, स्वास्थ्य और अन्य मौलिक अधिकार। अगला प्रश्न है, अनुच्छेद उन्नीस एक जी तथा अनुच्छेद 21 के अधीन कार्यस्थल पर कामकाजी महिलाओं के यौन उत्पीड़न को मूल अधिकार का अतिक्रमण किस मामले में माना गया? वेरी फेमस वाद है ये। विशाखा बनाम राजस्थान राज्य 1997 का मामला है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के तहत निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? संविधान का पालन करना और उसके आदर्शों का सम्मान करना यह मौलिक कर्तव्य है। इक्यावन ए के ए में दिया हुआ है। सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना इक्यावन ए के आई में दिया हुआ है। वैज्ञानिक सोच का विकास करना इक्यावन ए के एच में दिया हुआ है। सार्वजनिक चुनाव में मतदान करना एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। कौन से वाद में यह निश्चित किया गया था कि भारतीय संविधान की आधारभूत संरचना में मूल अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों के बीच अनुरूपता और संतुलन एक बेसिक स्ट्रक्चर है, एक इसेंशियल फीचर है, आवश्यक तत्व है। तो ये मिनर्वा मिल्स का मामला था, मिनर्वा मिल्स लिमिटेड बनाम भारत संघ 1980 का मामला। संविधान के भाग तीन में दिए गए मूल अधिकार न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है और वाद योग्य है और नीति निर्देशक तत्व अप्रवर्तनीय होते हैं, वाद योग्य नहीं होते हैं। उच्चतम न्यायालय मूलतः मुख्य न्यायाधीश के साथ अन्य कितने न्यायाधीशों से गठित है? इस प्रश्न का मतलब है कि जब सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी तो उसमें एक चीफ जस्टिस के अलावा कितने अन्य न्यायाधीश हुआ करते थे? तो ये सात हुआ करते थे पहले, लेकिन वर्तमान में तीस हैं। आर्टिकल 124 में ये प्रावधान है और इसको दो बार अमेंड किया गया है। 1986 में इसकी संख्या 25 कर दी गई थी और 2009 के अधिनियम द्वारा इसकी संख्या 30 कर दी गई थी और तब से लेकर आज तक इसकी संख्या 30 ही बनी हुई है, एक मुख्य न्यायाधीश और 30 अन्य न्यायाधीश।
निम्नलिखित में से कौन सी संविधान के अनुच्छेद 19 द्वारा प्रदत्त स्वतंत्रता है? तो प्रोफेशन, व्यापार, ट्रेड, कारोबार और उपजीविका की स्वतंत्रता है, वो अनुच्छेद 19 द्वारा प्रदत्त है। बाकी ये अनुच्छेद 19 के तहत नहीं आती है। देश के वनों तथा वन्य जीव समेत पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार है, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में भी शामिल किया गया है और मूल कर्तव्यों में भी शामिल किया गया है। नीति निर्देशक तत्वों में इसे डीपीएसपी में आर्टिकल 48 ए में स्थान दिया गया है तथा नागरिकों के मूल कर्तव्य में इक्यावन ए के जी में स्थान की दिया गया है, वनों तथा वन्य जीवन समेत पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत राज्य क्षेत्र के किसी भी भाग में निवास करने और बस जाने का अधिकार यानी अनुच्छेद उन्नीस एक ई, आर्टिकल नाइनटीन वन ई में ये प्रावधान है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतःकरण तथा किसी धर्म को अबाध रूप से मान्य आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है? अनुच्छेद 25 के तहत देता है ये, और इसमें लोक व्यवस्था, सदाचार तथा स्वास्थ्य के अधीन ये स्वतंत्रता मिलती है। अगला प्रश्न है, संपत्ति का अधिकार नहीं है, यह एक सांविधिक अधिकार है, यह एक संवैधानिक अधिकार भी है, यह एक मौलिक अधिकार नहीं है, यह एक विधिक अधिकार भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि ये एक मौलिक अधिकार नहीं है, यह एक कानूनी अधिकार है जिसको हम अनुच्छेद 300 ए के तहत रखते हैं। चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 की धारा 34 द्वारा इसको 1979 से लागू किया गया है। पहले ये संपत्ति का अधिकार मूल अधिकारों में सम्मिलित था, लेकिन इस संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से अब इसको एक कानूनी अधिकार का दर्जा प्राप्त है, जिसको हमने संविधान के अनुच्छेद 301 के तहत जगह दी है। तो संपत्ति का अधिकार वर्तमान में मौलिक अधिकार नहीं है। कौन से ऐतिहासिक निर्णय द्वारा बयालीसवें संविधान संशोधन के उस भाग को प्रभाव शून्य घोषित किया गया जिसमें ये उल्लेख था कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत किए गए संशोधनों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती? तो ये वाद था मिनर्वा मिल्स वाद 1980। अनुच्छेद दो सौ उनचास में संसद को राज्य सूची के किन मामलों के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है? तो ऐसे मामले हैं नेशनल इंटरेस्ट के मामले, राष्ट्रीय हित के मामले। निम्नलिखित में से कौन सा वाद एकांत कारावास के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है? तो इसमें राइट आंसर है सुनील बत्रा वाद 1979। एक बालक जिसकी आयु 9 वर्ष है, माचिस के कारखाने में काम करने को बाध्य किया जाता है। इस मामले में कौन से मूल अधिकारों का उल्लंघन हुआ है? तो इसमें आर्टिकल तेईस के तहत शोषण के विरुद्ध अधिकार के मूल अधिकार का उल्लंघन हुआ है। निम्नलिखित में से कौन से वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि विधिक सहायता प्राप्त करने का अधिकार एक मूल अधिकार है? इसका उत्तर है एम एच होस्कोट वाद, जिसमें राइट टू लीगल एड का जिक्र है और उसमें कहा गया है कि विधिक सहायता का जो अधिकार है वो एक फंडामेंटल राइट है। तो ये थे आपके संविधान के 150 प्रश्न जो आगामी परीक्षाओं में भी बहुत महत्वपूर्ण है। इस पेपर में जो प्रश्नों का रिपीटिशन हुआ है वो उस सिलेबस की डिमांड के अकॉर्डिंग है। जैसे बहुत सारे प्रश्न हैं अनुच्छेद 12 से, अनुच्छेद 13 से, नीति निर्देशक तत्वों से और अन्य कई प्रश्न ऐसे हैं जो बार-बार रिपीट किए गए हैं। तो जो लॉ स्टूडेंट हैं जिनके लिए जूनियर लीगल ऑफिसर में जो सिलेबस डिफाइन किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग ये रिक्वायरमेंट थी कि वो स्टूडेंट उसकी डीप स्टडी करें और एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ जाएं। तो जो लॉ स्टूडेंट हैं, एलएलबी के स्टूडेंट हैं, उनके लिए तो ये इस प्रश्न का जो लेवल है, इस प्रश्न पत्र का जो लेवल है, इस प्रश्न पत्र का जो लेवल है वो सरल हो सकता है, लेकिन आम स्टूडेंट जो अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं उनके लिए ये बहुत डिफ़िकल्ट लेवल है। लेकिन इससे संविधान के 150 प्रश्न हैं वो बहुत अच्छे पूछे गए हैं, अच्छा स्तर है, इसमें गलतियों की गुंजाइश बिल्कुल नहीं है, विवादित प्रश्न भी लगभग नहीं है, क्योंकि इसमें लो, लो का सिलेबस है, संविधान का है, तो विवादित प्रश्नों की गुंजाइश बहुत ही कम होती है। दो तीन प्रश्न ऐसे हैं जिन पर कुछ आपत्तियां लग सकती है। जो भी Answer Key आज दिनांक तक थी उसके अकॉर्डिंग मैंने अपने वीडियो में उत्तरों को सम्मिलित किया है और कोशिश की है कि आपको इसकी व्याख्या है वो सही तरीके से समझ में आए। इसमें जो बेर एक्ट है, जो डाइग्लोट बाइलिंगुअल एडिशन आता है, उसमें से बहुत सारे प्रश्न आए हैं और वो एक अच्छा रेफरेंस मटेरियल हो सकता है, उसको आप पढ़ सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देवें।